हरिद्वार में करीब एक सप्ताह तक बंद रहे सभी सरकारी कार्यालय अब खोल दिए गए हैं। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए सरकार ने राज्य के सभी कार्यालयों को बंद रखने का आदेश दिया था। बंदी के दौरान सभी कार्यालयों को सैनिटाइज कराया गया। अब आदेश के अनुसार 50 प्रतिशत क्षमता के साथ कार्यालय खोल दिए गए हैं। हरिद्वार रुड़की विकास प्राधिकरण के सचिव हरवीर सिंह ने बताया है कि अति आवश्यक काम वाले विभाग खोले गए हैं। खोलने से पहले कार्यालयों को पूरी तरह से सैनिटाइज कराया गया है। सरकार के आदेश के अनुसार सभी गाइडलाइंसों का पालन भी किया जाएगा।
तो वो शाम को दस बजे चार बजे चार बजे बना के एक थोड़ा चला लेना, ठीक है, एक मिनट चार पाँच
जसपुर में एसडीएम ने शिकायत मिलने के बाद खाद्य विभाग के तीन केंद्रों पर छापेमारी की है। इस दौरान उन्हें क्रय केंद्रों पर काफी खामियां भी मिली। इस पर उन्होंने खाद्य विभाग के अफसरों को फटकार लगाते हुए तत्काल व्यवस्था दुरुस्त करने के निर्देश जारी किए। दरअसल जसपुर एसडीएम सुंदर सिंह तहसील परिसर में लगे हुए गेहूँ खरीद तोल केंद्रों पर पहुँचे, जहाँ उन्होंने जाँच के दौरान स्टॉक रजिस्टर चेक किए, जिससे डाटा अधूरा पाया गया। सेंटर पर गेहूँ से भरे बोरे खुले हुए भी पाए गए। कोविड संक्रमण की दूसरी लहर में हो रही है लगातार बढ़ोतरी की वजह से कुछ लोग इसको गंभीरता से नहीं ले रहे हैं। ऐसे लोगों को सबक सिखाने के लिए रामपुर पुलिस अब अलर्ट मोड पर आ गई है, जिसके चलते पाँच लोगों के खिलाफ पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मामला दर्ज किया है और जो लोग सरकार की गाइडलाइन का पालन नहीं कर रहे हैं उनको चिन्हित कर कार्रवाई की जा रही है। भगवानपुर विधायक ममता राकेश की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। उन्होंने संपर्क में आए सभी लोगों से कोरोना की जाँच कराने और सोशल डिस्टेंस बनाए रखने की अपील की है। दरअसल भगवानपुर विधायक ममता राकेश वायरल की चपेट में आने से बीमार चल रही थी। उन्होंने कोरोना टेस्ट कराया तो उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई, जिसके बाद उन्होंने सभी उन लोगों से अपील की है जो उनके आसपास रहे थे, जिन्होंने उन लोगों से मुलाकात की थी, उन सभी से उन्होंने अपील की है कि कृपया करके वो सभी लोग अपना ख्याल रखें और अगर उनको कोई परेशानी है तो वो अपना कोरोना टेस्ट जरूर करा लें। पिथौरागढ़ में बीते वर्ष आई आपदा प्रभावित क्षेत्रों में आपदा प्रभावितों को राहत नहीं मिल पाई है। जनप्रतिनिधियों से लेकर प्रशासन सबने प्रभावितों का सिर्फ आश्वासन ही दिया है। आपको बता दें कि बेरीनाग तहसील के कराला गाँव में अगस्त 2020 में भारी बारिश से आपदा आ गई थी, जहाँ ग्रामीणों के खेत समेत सभी रास्ते, मकान क्षतिग्रस्त हो गए थे, पर अभी तक ग्रामीणों को राहत नहीं मिल पाई है। हालाँकि प्रशासन कहता है कि क्षतिग्रस्त जगहों को ज्यों की त्यों पूरी तरह से तैयार कर दिया गया है। ग्राम प्रधान हेमचंद्र ने बताया है कि आपदा के बाद जिले से कार्य योजना बनकर आई थी, उसके बाद हमने उसे ब्लॉक में देकर ऑनलाइन कराया, जिसके बाद नरेगा के कर्मचारी हड़ताल पर चले गए। अब हड़ताल खुलने के बाद ही पता चल पाएगा कि आपदा में क्षतिग्रस्त हुए मकान रास्तों का काम आखिरकार कब तक पूरा हो पाएगा, लेकिन फिलहाल स्थिति ज्यों की त्यों बनी हुई है। रामनगर में कोविड के लगातार बढ़ते संक्रमण से प्रशासन और जनता में भय का माहौल बना हुआ है। एक तरफ रामनगर में जिलाधिकारी नैनीताल ने 27 अप्रैल से 3 मई तक पूर्ण रूप से कर्फ्यू के आदेश जारी कर दिए हैं, तो दूसरी तरफ रोज 50 से 60 लोग कोरोना पॉजिटिव भी आ रहे हैं। आपको बता दें कि रामनगर में 4 कोविड सेंटर बनाए गए हैं, जिनमें से पॉजिटिव मरीजों को आइसोलेट किया जा रहा है।
नहीं आपने आपने हम यहाँ हरियाणा उसको गुड़गांव का यहाँ करके इंटर्नशिप करता है उसने बता दिया था।
कोरोना काल में हर तरफ अजीब सा माहौल है। शमशान घाट लाशों से भरे पड़े हैं। ऐसे में अब शमशान घाटों पर भी पैकेज सिस्टम लागू किया गया है। जी हां, हरिद्वार के चंडी घाट स्थित शमशान घाट पर एक मुर्दे को जलाने का पूरा पैकेज सिस्टम बनाया गया है, जिसमें तीन हजार छह सौ रुपये में शव का अंतिम संस्कार से लेकर तमाम अन्य क्रिया कार्रवाई की जा रही है। आपको बता दें कि हरिद्वार में कोरोना महामारी के कारण हरिद्वार के साथ साथ कई पड़ोसी राज्यों से भी मृतकों के शवों को हरिद्वार लाकर शमशान घाट पर उनका अंतिम संस्कार किया जाता है। इसको लेकर हरिद्वार चंडी शमशान घाट ने शवों का अंतिम संस्कार करने के लिए पैकेज की व्यवस्था की है। इसमें परिवारजनों को हर सुविधा दी जा रही है।
बाकी बाकी अगर आपको लगे कि ये लोग सही काम नहीं कर रहे हैं तो आपका चेंज कर देता।
शासन के निर्देशों के बाद मंडल मुख्यालय पौड़ी में भी सभी सरकारी कार्यालयों को आज से खोल दिया गया है। डीएम पौड़ी डॉक्टर अजय कुमार जोगदंडे ने बताया कि शासन से प्राप्त निर्देशों के बाद जिले के सभी कार्यालयों को आज से खोल दिया गया है। उन्होंने कहा है कि जनता को सुविधा प्रदान करने के लिए सभी दफ्तरों में सभी कार्य सुचारू रूप से किए जा रहे हैं। साथ ही उन्होंने ये भी जानकारी दी है कि कार्यालयों में ग्रुप ए और बी के कर्मचारी और अधिकारी 100% उपस्थित रहेंगे, जबकि समूह सी और डी के कर्मचारी 50% ही उपस्थित रहेंगे। डीएम जोगदंडे ने बताया है कि कार्यालयों में गर्भवती महिलाओं, 55 साल से ऊपर के कर्मचारियों के साथ ही ऐसे कर्मचारी जिनके घर में 10 साल से कम उम्र के बच्चे हैं, उन्हें कार्यालय आने से छूट दे दी गई है।
रामनगर रोडवेज बस स्टेशन में परिवहन बसों में आग लग गई, जिस वजह से रोडवेज कर्मचारियों में हड़कंप मच गया। कर्मचारियों ने आनन फानन में घटना की जानकारी दमकल विभाग को दी। वहीं सूचना पाकर मौके पर पहुँचे दमकल कर्मियों ने आग पर कड़ी मशक्कत के बाद काबू पाया। गनीमत यह रही कि घटना में कोई जानहानि नहीं हुई। वहीं घटना बीते रात दो बजे की है। रामनगर कोतवाल अब्दुल कलाम ने बताया है कि रात दो बजे सूचना मिली थी कि रोडवेज बसों में आग लगी है, जिसके बाद उन्होंने दमकल विभाग को सूचित किया और दमकल कर्मियों की मदद से आग पर काबू पाया गया। वहीं इस मामले में एक व्यक्ति को हिरासत में भी ले लिया गया है। मामले में व्यक्ति से पूछताछ की जा रही है। उन्होंने कहा है कि प्रथम दृष्टया में ऐसा माना जा रहा है कि किसी ने वहां पर बीड़ी पी हो, जिसकी वजह से ये आग लगी हो। जंगल में लगी भीषण आग ने शिवनाथपुर मालधन में वन विभाग की अपवा खोरा रोज प्लांट संख्या चौदह को अपनी चपेट में ले लिया है। मोहम्मद शफी के जानवरों के बाड़े सहित झोंपड़ियों को भी इस भीषण आग ने जला डाला। आग इतनी जबरदस्त थी कि जो ज़्यादा बेकाबू हो गई, उसने झोंपड़ियों, जानवरों और भूसा पुराल को भी अपनी आगोश में ले लिया, जिसमें करीब बारह जानवरों के बच्चे बुरी तरह से झुलस गए। घटना की सूचना मिलते ही मालधन पुलिस और वन विभाग की टीम मौके पर पहुँची। वहीं आग लगने की सूचना पाकर फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ भी मौके पर पहुँची हैं और करीब चार घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। वहीं इस आग में लाखों रुपए का नुकसान भी बताया जा रहा है। और फिलहाल मेरे साथ इस बुलेटिन बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए जनतंत्र टीवी। नमस्कार।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.